नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel MATH GYAN BY SK में। तो दोस्तों आज की इस video में हम देखेंगे प्रॉफिट और लॉस के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम ग्रुप डी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों चलिए video को शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसी वस्तु को 640 में बेचने पर प्राप्त हानि उसी वस्तु को 760 में बेचने पर प्राप्त लाभ के बराबर है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। तो दोस्तों हमें हानि और लाभ दे रखा है, दोनों क्या है बराबर, तो हम एक साइड लिख लेते हैं लॉस और एक साइड लिख लेते हैं प्रॉफिट। लॉस मतलब हानि और प्रॉफिट मतलब लाभ। तो दोस्तों हमें लॉस कब होता है, जब क्रय मूल्य में से हम विक्रय मूल्य घटाते हैं तो क्या होता है लॉस, और प्रॉफिट क्या होता है जब हम विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य घटाते हैं तब हमें क्या होता है प्रॉफिट। तो यहाँ हमें क्रय मूल्य निकालना है, क्रय मूल्य मतलब सीपी, तो सीपी हम मान लेते हैं एक्स, कॉस्ट प्राइस हम मान लेते हैं एक्स, तो कॉस्ट प्राइस हमारा एक्स है। तो लॉस दोस्तों यहाँ दो विक्रय मूल्य दिए रखे हैं, 640 में बेचते हैं जब तो क्या होगा लॉस, और 760 में बेचते हैं जब क्या होगा प्रॉफिट। तो दोस्तों यहाँ लॉस के केस में यहाँ लेफ्ट साइड में क्रय मूल्य तो एक्स है और इसमें 640 में बेच रहे हैं तो ये होगा विक्रय मूल्य लॉस के केस में। अब राइट साइड हम लिखते हैं 760, क्योंकि हमें प्रॉफिट हो रहा है तो पहले आएगा विक्रय मूल्य और फिर आएगा क्रय मूल्य माइनस। तो इस तरह से ये हमारे इक्वेशन बन गई। अब ये राइट साइड में जो x है इसको लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा प्लस का, तो दोनों x जुड़ के क्या हो जाएंगे दो एक्स। तो दो एक्स बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, ये 640 राइट साइड में जाएगा तो 760 और 640 जुड़ के हमारा कितना मिल जाएगा 1400। तो x की वैल्यू हमें कितनी मिल जाती है डायरेक्ट 700। तो कोई भी चीज़ जिसे हम 640 में बेच रहे थे तो उसमें लॉस हो रहा था, 760 में बेच रहे थे प्रॉफिट हो रहा था, तो वो उसका क्रय मूल्य क्या आ जाता है दोस्तों, हमने x किसको माना है क्रय मूल्य को, तो हमारा क्रय मूल्य कितना आ गया x 700, तो 700 रुपये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसे हम एक डायरेक्ट भी कर सकते हैं, दोनों को जोड़ के क्या करते हैं, दोनों को जोड़ेंगे और उसका आधा कर देंगे तो हमें क्रय मूल्य मिल जाएगा। इसी टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन इससे एडवांस क्वेश्चन जो आजकल पूछे जा रहे हैं वो किस टाइप का क्वेश्चन रहेगा ये हम अगले क्वेश्चन में देखेंगे। तो ये इस टाइप के क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं, तो इस क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व करेंगे। तो यहाँ दे रखा है किसी वस्तु को रुपये 2033 में बेचने पर उसी वस्तु को समान दर से 978 में बेचने पर प्राप्त हानि से 11% अधिक लाभ होता है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ उस केस में क्या था, दोनों बराबर थे लाभ और हानि। इसमें क्या दे रखा है 11% प्रॉफिट ज़्यादा होता है, तो 11% की वैल्यू क्या होती है ग्यारह बटे सौ। हम इसको फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं तो ग्यारह बटे सौ, परसेंटेज हटाते हैं तो नीचे क्या आएगा सौ।
अब ये कटता नहीं है तो ये ऐसा कैसा रहेगा, तो प्रॉफिट हो रहा है। तो दोस्तों सौ रुपये की चीज़ हम कितने में बेचेंगे, एक सौ ग्यारह में। तो यहाँ हम क्या करते हैं, तीन सर्किल बनाते हैं ऐसे। तीन सर्किल बनाने के लिए यहाँ बीच में क्या रहेगा हमारा सीपी, सीपी एक रहेगा और एसपी हमारा अलग-अलग रहेगा। तो जब भी हमें प्रॉफिट और लॉस होता है तो एस पी टू हो जाएगा ये, और ये वाला एस पी वन हो जाएगा। ये एस पी वन है और ये एस पी टू है। दोस्तों हम यहाँ लिखते हैं सौ और ग्यारह रुपये लाभ है, तो लाभ है तो जुड़ेगा तो कितने में हो जाएगा, एक सौ ग्यारह में। और यहाँ हमारा आएगा जो बीच में है, यहाँ हमारा क्रय मूल्य आएगा, मतलब कॉस्ट प्राइस आएगा। सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस जिसे हिंदी में बोलते हैं क्रय मूल्य, और एसपी मतलब सेलिंग प्राइस जिसे हिंदी में बोलते हैं विक्रय मूल्य। तो दोस्तों यहाँ हमारा पहला क्रय मूल्य कितना आ जाएगा, नौ सौ, पहला विक्रय मूल्य जो नौ सौ अठहत्तर है विक्रय मूल्य, ये यहाँ आ जाएगा, और जो दो हज़ार तैंतीस है ये यहाँ आ जाएगा। अब क्या करते हैं हम इन दोनों का अंतर लेते हैं, तो अंतर मतलब घटाते हैं, तो कितना आएगा इनका अंतर, इनका अंतर आ जाएगा एक हज़ार पचपन। कितना आ जाएगा, एक हज़ार पचपन। और दोस्तों इन दोनों को हमेशा क्या करते हैं, जोड़ते हैं। सौ और एक सौ ग्यारह को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, दो सौ ग्यारह। तो दो सौ ग्यारह में दो सौ ग्यारह का भाग देते हैं तो कितनी बार जाएगा, पाँच बार। पाँच बार जाएगा, कितनी बार जाएगा, पाँच बार। अब एक बार हम दोबारा से लिख लेते हैं इसको, जगह कम है तो इसको दोबारा से लिखते हैं फटाफट। तो ये यहाँ नौ सौ अठहत्तर है और ये है यहाँ सी पी आएगा हमारा, और यहाँ है दो हज़ार तैंतीस। अब दोस्तों यहाँ कितना था, सौ था, और यहाँ एक सौ ग्यारह, और यहाँ हमारा सी पी आएगा। अब सी पी निकालने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, हम नौ सौ अठहत्तर में जो सौ था, लेकिन अब उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्योंकि एक की वैल्यू कितनी बार भाग गया दो सौ ग्यारह का एक हज़ार पचपन में पाँच बार, तो पाँच सौ हो जाएगी उसकी वैल्यू। कितनी हो जाएगी, सौ की वैल्यू अब पाँच सौ, और एक सौ ग्यारह कितनी हो जाएगी, पाँच सौ पचपन। तो अब हम क्या करते हैं, हमें चाहिए सीपी, तो सीपी ये बीच वाला है, तो बीच वाला लाने के लिए हम क्या करेंगे, नौ सौ अठहत्तर से इधर की तरफ आएंगे ऐसे, तो क्या करेंगे, जोड़ेंगे नौ सौ अठहत्तर में पाँच सौ, और इधर राइट साइड से आएंगे तो इसे घटाएंगे। तो कोई काम कर सकते हैं जो आपको आसान लगे। तो क्या करेंगे, नौ सौ अठहत्तर में पाँच सौ जोड़ेंगे तो क्या आएगा, चौदह सौ अठहत्तर। तो चौदह सौ अठहत्तर हमारे क्या हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, चौदह सौ अठहत्तर। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। या आप दो हज़ार तैंतीस में से पाँच सौ पचपन घटाएंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, चौदह सौ अठहत्तर। तो इस तरह से इन क्वेश्चनों को करते हैं। तो video अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।